आज के वीडियो में हम जानेंगे और सीखेंगे, ये मेरा एक स्विच है और एक मेरा फ्यूज है, इसका कनेक्शन कैसे किया जाता है। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले एगो मेरा स्विच है, इसमें आपको बल्ब कसना होगा। देखिए ये मेरा बल्ब का है, जैसे बल्ब में दो ठो तार होता है तो एक तार को स्विच के ऊपरे या निचले टर्मिनल में जोड़ दीजिएगा। अब चलिए हम ऊपर वाले टर्मिनल में जोड़ लेते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना होगा, ये स्विच से एक टर्मिनल ये मिला दीजिए चाहे ये मिला दीजिए, कोई दो ठो में एक ये मिलाइए चाहे एक ये मिला दीजिए। तो हम क्या करेंगे, इस स्विच से एक टर्मिनल इसको मिला देंगे। देखिए यहाँ से हमने एक टर्मिनल को डायरेक्ट यहाँ जोड़ दिया। जोड़ने के बाद में अब जो पोल पर से दो ठो तार आएगा आपका, जैसे देखिए ये मेरा न्यूट्रल है और ये मेरा फेज है, तो फेज का तार एक ये जो फ्यूज लगा है तो इसके ऊपरे वाले टर्मिनल में कस देंगे। अब चलिए कस कर फिर देखते हैं। देखिए फेज वाले को हम इसमें कस दिए हैं और न्यूट्रल वाले इसी तरह छूटा हुआ। तो जैसे हमारा एक बल्ब है तो बल्ब को एक तार लेकर आप डायरेक्ट यहाँ जोड़ दीजिए और टेप लगा दीजिएगा। देखिए हमने ये जोड़ दिए, जोड़ने के बाद में इस पे आप टेप लगा दीजिएगा। ये मेरा बोर्ड का वायरिंग कंप्लीट है। एक बार और बता देता है, एक बल्ब का तार ले आकर ऊपरी या नीचे वाले स्विच में कस दीजिएगा। उसके बाद एक तार निकाल कर फ्यूज और स्विच को मिला दीजिएगा और फेज वाला तार को आप ये फ्यूज में कस दीजिएगा और एक तार को ये बल्ब वाले में कस दीजिएगा। अब यहाँ मेरा वायरिंग कंप्लीट है। अब चलिए चेक कर कर बता देते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। उसके बाद में क्या कीजिएगा, पहले फ्यूज निकाल कर देखिएगा, इसमें फ्यूज एक बांध दीजिएगा। चलिए बांधते हैं। देखिए एक हमने ये पतला तार लेकर इसमें फ्यूज बांध दिया। जैसे इसमें अब लगा देंगे और मेरा लाइन ऑन करेंगे तो आपको ये जैसे स्विच ऑन कीजिएगा तो ये जलने लगेगा। देखिए ऑफ कीजिएगा तो ये बंद हो जाएगा। जैसे ये फ्यूज निकाल दीजिएगा चाहे ख़राब हो जाएगा तो ये लाइन नहीं जलेगा। और फिर लगा दीजिएगा फ्यूज बांध कर तो ये जलेगा और बंद होगा। इस बोर्ड को इसी तरह कनेक्शन किया जाता है।